आज के मुख्य समाचार। दलपत सागर में फिर फैली जलकुंभी, इस बार हटाई जाएगी ई बॉल के माध्यम से। भारतीय जनता पार्टी ने किया गौठानों का निरीक्षण। जनजाति समुदायों के सदस्यों और समाज प्रमुखों के साथ कलेक्टर ने की चर्चा। और सामुदायिक पुलिसिंग को बढ़ावा देने के लिए बस्तर पुलिस ने कुदाल गाँव में लगाया जनदर्शन।
This program is brought to you by VD Pharmaceuticals, Journey towards Health.
आज दिन भर की ताजा तरीन समाचारों के साथ मैं शैलेंद्र पांडे। कल रविवार को बस्तर की ऐतिहासिक धरोहर दलपत सागर के संरक्षण के लिए चलाए जा रहे स्वच्छता अभियान में एक कड़ी और जोड़ते हुए जलकुंभी के समूल खात्मे के लिए 2000 बैक्टीरियल आई बॉल पहली बार प्रायोगिक तौर पर डाले गए। संसदीय सचिव रेखचंद जैन, महापौर सफीरा साहू, इंद्रावती बेसिन विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष राजीव शर्मा, कलेक्टर श्री विजय दयाराम, इन सभी ने ई बॉल डालकर दलपत सागर को जलकुंभे मुक्त करने के कार्यक्रम की शुभारंभ की। इस अवसर पर संसदीय सचिव श्री जैन ने कहा कि दलपत सागर को स्वच्छ बनाने की प्रतिबद्धता हम सभी में होनी चाहिए, क्योंकि ये हमारी धरोहर है और यह कार्य केवल शासन का नहीं है, इसे स्वच्छ करना हम सभी का दायित्व है। जो उत्साह जनप्रतिनिधियों, समाजसेवी संगठनों के साथ साथ आम जनों में नजर आया, इससे ये लगता है कि हमें सफलता अवश्य मिलेगी। कलेक्टर श्री विजय दयाराम द्वारा अंबिकापुर में नगर निगम आयुक्त के तौर पर कार्य करते हुए की गई तालाबों की सफाई के अनुभव का लाभ जगदलपुर को जरूर मिलेगा, बस्तरवासियों को भी मिलेगा। महापौर सफीरा साहू ने कहा कि पिछले तीन चार वर्षों से दलपत सागर के संरक्षण, संवर्धन, स्वच्छता और सौंदर्यीकरण के लिए लगातार कार्य किए जा रहे हैं। इसका परिणाम भी नजर आ रहा है। हालाँकि जलकुंभियों की समस्या अभी भी बनी हुई है। कलेक्टर विजय दयाराम के अनुभव का लाभ लेते हुए तालाबों की सफाई करके जलकुंभे मुक्त किया जाएगा। इंद्रावती बेसिन विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष श्री राजीव शर्मा ने कहा कि बस्तर के ऐतिहासिक दलपत सागर को स्वच्छ और सुंदर बनाने के लिए शासन, प्रशासन और विभिन्न समाजसेवी संगठनों के साथ आम जनों का भी जो प्रयास है वो सराहनीय है और ये प्रक्रिया निरंतर जारी रहना चाहिए। उन्होंने कहा कि दलपत सागर के साथ साथ गंगा मुंडा तालाब, भूतहा तालाब सहित अन्य तालाबों के संरक्षण और संवर्धन का कार्य भी हमारी सरकार की कार्य योजना में शामिल है।
बस्तर कलेक्टर ने कहा कि दलपत सागर बस्तर वासियों की भावनात्मक कड़ी है और यह कड़ी बरकरार रहनी चाहिए। दलपत सागर को लेकर बस्तर वासियों में जो भावना है, वह यहाँ के लोगों से मैंने महसूस किया है। पिछले कई वर्षों से इस ऐतिहासिक धरोहर को बचाने के लिए शासन प्रशासन के साथ साथ आम लोगों ने जी जान से प्रयास किया है और आज भी निरंतर जारी है। इस धरोहर को बचाने में सबसे बड़ी समस्या जलकुंभी की है। जलकुंभियों को समूल नष्ट करने के लिए पानी में मौजूद उनके पोषक तत्वों को नष्ट करना अति आवश्यक है। इसके लिए यहाँ पहली बार बैक्टीरियल बॉल का प्रयोग किया जा रहा है। इसमें शामिल बैक्टीरियल जलकुंभियों को जड़ से नष्ट करने के साथ ही यहाँ के पानी के पीएच मान और टीडीएस को भी संतुलित करने में सहायक होगी। इसका प्रयोग पहले अंबिकापुर के तालाबों में किया जा चुका है, जिसके परिणाम सार्थक रहे। उन्होंने आशा व्यक्त करते हुए कहा कि दलपत सागर और गंगा मुंडा के साथ अन्य तालाबों को स्वच्छ और निर्मल बनाने में सफलता मिलेगी। दलपत सागर के जल कुंभियों को समूल नष्ट करने के लिए दो लाख साठ हजार A ball bacterial calcium carbonate यानी चूना का गोला, जिसमें चौदह प्रकार के बैक्टीरियल शामिल हैं, इनमें मौजूद टी सिक्सटी फोर और टी चौदह जलकुंभी के जड़ों को खाता है। इस प्रकार हमेशा के लिए हमें जलकुंभियों से छुटकारा मिल जाएगा। इस अवसर पर विधायक रेखचंद जैन और सफीरा साहू, इंद्रावती विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष राजीव शर्मा, नगर निगम अध्यक्ष कविता साहू, कलेक्टर विजय दयाराम, जिला पंचायत के मुख्य कार्यपालन अधिकारी श्री प्रकाश सर्वे, निगम आयुक्त के एस पैकरा सहित बड़ी संख्या में नगरवासी और समाजसेवी उपस्थित थे। 21 मई को पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न राजीव गांधी जी की पुण्यतिथि गरिमा और सादगी के साथ कांग्रेस भवन में मनाई गई। संचार क्रांति के निर्माता राजीव गांधी भारत की एकता और अखंडता को बनाए रखने की बातों पर जोर देते थे। 21वीं सदी के भारत निर्माण में उनका अहम योगदान था। वे संचार क्रांति और कंप्यूटर शिक्षा के जनक थे। उन्होंने 18 साल के युवाओं को मत देने का अधिकार, पंचायती राज आदि को लागू किया। बस्तर जिला कांग्रेस कमेटी शहर के द्वारा जिला कार्यालय राजीव भवन में पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के बलिदान को पूरे निष्ठा और श्रद्धा के साथ आतंकवाद विरोध दिवस के रूप में मनाया गया। सर्वप्रथम उनके छायाचित्र पर कांग्रेस के परिवारजनों ने माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि दी। जिलाध्यक्ष राजीव शर्मा ने कहा कि कुछ लोग जमीन पर राज करते हैं और कुछ लोग दिलों पर राज करते हैं। स्वर्गीय राजीव गांधी उनमें से एक थे जो दिलों पर राज करते थे। आज वह हमारे दिलों में जिंदा हैं। स्वभाव से गंभीर लेकिन आधुनिक सोच और निर्णय लेने की उनकी अद्भुत क्षमता थी। राजीव गांधी देश को दुनिया की उच्च तकनीकों से पूर्ण करना चाहते थे। वे बार-बार कहते थे कि भारत की एकता और अखंडता को बनाए रखने के साथ ही उनका एक बड़ा मकसद 21वीं सदी का भारत निर्माण करना था। महापौर सफीरा साहू, प्रदेश महामंत्री एमआईसी सदस्य यशवर्धन राव सहित अन्य वक्ताओं ने भी अपने विचार रखे।
कहा कि 40 साल की उम्र में प्रधानमंत्री बनने वाले राजीव गांधी देश के सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री थे। वे दुनिया के युवा राजनेताओं में से एक थे। उनकी माँ श्रीमती इंदिरा गांधी उन्नीस में जब पहली बार प्रधानमंत्री बनी थी, तब वह उनसे आठ साल बड़ी थी और उनके नाना जवाहरलाल नेहरू अट्ठावन साल के थे, तब उन्होंने आज़ाद भारत में पहले प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली। इस कार्यक्रम में प्रदेश जिला ब्लॉक कांग्रेस कमेटी के पदाधिकारी, सेवा दल के सदस्य सहित महिला कांग्रेस, एनएसयूआई सहित अन्य मोर्चा प्रकोष्ठ विभाग के अध्यक्ष और पदाधिकारी, नगर निगम पंचायत सहकारिता क्षेत्र के सभी निर्वाचित और मनोनीत जनप्रतिनिधि और वरिष्ठ कांग्रेसी सम्मिलित थे।
हम भारतवासी अपने देश की अहिंसा अपने देश की अहिंसा एवं सहनशीलता की परंपरा एवं सहनशीलता की परंपरा में दृढ़ विश्वास रखते हैं। में दृढ़ विश्वास रखते हैं। तथा निष्ठापूर्ण तथा निष्ठापूर्ण शपथ लेते हैं कि शपथ लेते हैं कि हम सभी प्रकार के हम सभी प्रकार के आतंकवाद और हिंसा का आतंकवाद और हिंसा का डटकर विरोध करते हैं। डटकर विरोध करते हैं। हम मानव जाति के सभी हम मानव जाति के सभी वर्गों के बीच शांति वर्गों के बीच शांति सामाजिक सद्भाव सामाजिक सद्भाव तथा सूझबूझ कायम करने तथा सूझबूझ कायम करने और मानव जीवन और मानव जीवन मूल्यों को खतरा पहुँचाने वाली मूल्यों को खतरा पहुँचाने वाली विघटनकारी शक्तियों से विघटनकारी शक्तियों से लड़ने की शपथ लेते हैं। लड़ने की शपथ लेते हैं। राजीव गांधी अमर रहे। अमर रहे, अमर रहे। जब तक सूरज चाँद रहेगा। राजीव जी का नाम रहेगा। जब तक सूरज चाँद रहेगा। राजीव जी का नाम रहेगा।
बेंगलुरु के बाल संप्रेक्षण गृह में रखे गए बस्तर के नाबालिग बच्चे को भानपुरी थाना पुलिस ने सुरक्षित घर पहुँचा दिया है। पुलिस की मदद के बाद बच्चा अब अपने परिवार के पास सकुशल पहुँच गया है। घर में बेटी की वापसी के बाद अब सारा परिवार खुश है। भानपुरी थाना क्षेत्र के कुंगारपाल निवासी पंद्रह वर्षीय नाबालिग अपने परिवार की आर्थिक स्थिति से परेशान था। पैसा कमाने के लिए उसने पलायन करने का सोचा। इसके लिए नाबालिग ने बिना किसी को कुछ बताए बोरवेल की गाड़ी में काम करने के लिए परिचित के लोगों के साथ आंध्र प्रदेश चला गया, लेकिन नाबालिग होने के कारण उसे कोई काम नहीं मिला। नाबालिग के पास पैसे भी नहीं थे, फिर भी वो घर वापसी के लिए निकल गया, लेकिन रास्ता भटक कर बेंगलुरु चला गया, जहाँ पुलिस ने उसे पकड़कर पूछताछ की। इसके बाद बाल संप्रेक्षण गृह भेज दिया गया। परिवार को नाबालिग ने सूचना दी। बाल संप्रेक्षण गृह में जाने के बाद नाबालिग ने फोन से अपने परिवार को सूचना दी। जानकारी लगते ही पिता ने जिला कलेक्टर को आवेदन देकर बच्चे को घर वापस बुलाने की अपील की, जिस पर थाना प्रभारी भानपुरी से एक टीम को बेंगलुरु भेजी गई। टीम ने बच्चे को सकुशल भानपुरी थाना पहुंचाया, जिसके बाद परिजनों के सुपर्द किया गया।
परिजन भी गए टीम के साथ। नाबालिग के मामा ने बताया कि बच्चा बिना बताए काम करने के लिए आंध्र प्रदेश चला गया था, जिसे लेने के लिए खुद मामा रमेश कश्यप, नाबालिग के पिता और भानपुरी थाना से एक पुलिस जवान बेंगलुरु पहुंचे, जहां से उन्हें सकुशल बच्चों को भानपुरी थाना पहुंचाया गया। ये कार्य बस्तर जिले के अधिकारियों की मदद की वजह से संभव हो पाया, जिसके कारण बस्तर के सभी अधिकारी और पुलिसकर्मियों को उन्होंने धन्यवाद ज्ञापित किया। कलेक्टर विजय दयाराम ने शनिवार को आसना स्थित बादल अकादमी में जनजातीय संस्कृति के संरक्षण के साथ बादल अकादमी में संचालित गतिविधियों के विस्तार पर विभिन्न जनजातीय समुदाय, समाज प्रमुखों और उनके सदस्यों के साथ चर्चा की। चर्चा के पूर्व कलेक्टर के आगमन पर बस्तर परंपरा के अनुसार उनका स्वागत किया गया। उन्होंने समाज के सदस्यों के संवाद हेतु निरंतर जुड़ने की बात कही। जनजातीय समुदाय के सदस्यों के साथ भूमि पर बैठकर चर्चा करते हुए कलेक्टर ने कहा कि यहाँ पुरखों ने बड़े परिश्रम के साथ अपनी संस्कृति और परंपरा को बचाते हुए हमें विरासत में सौंपा है। भविष्य को देखते हुए इन परंपराओं को और संस्कृति को हमें आने वाली पीढ़ी को भी सौंपना है, जिसकी जिम्मेदारी निश्चित तौर पर समाज और वरिष्ठ सदस्यों के ऊपर है। उन्होंने कहा कि इस संस्कृति और परंपराओं को विलुप्त होने से बचाने के लिए इसके संरक्षण संवर्धन के लिए प्रशासनिक सहयोग हेतु बादल अकादमी की स्थापना की गई।
कलेक्टर के रूप में, और इससे पहले अलग अलग ज़िले में अलग अलग दायित्व निभाया और आदिवासी भाई बहनों के साथ लंबा काम करने का अनुभव भी है, चाहे वो धमतरी में कमार के हमारे भाई बहन के साथ में या।
ये परंपरा और संस्कृति के संरक्षण की जो बुनियाद रखी गई है उसमें भव्य भवन के निर्माण में अपना योगदान देंगे। उन्होंने कहा यह संस्था यहाँ की जनजातीय समुदाय का है और यहाँ की गतिविधियों को उन्हीं के सहयोग से आगे बढ़ाई जाएगी। उन्होंने बादल संस्था द्वारा गतिविधियों में किसी भी प्रकार की शिथिलता नहीं लाने और कार्यों में तेजी लाने की बात कही। जनजातीय समुदाय की परंपरा, संस्कृति, नीति अभिलेखीकरण का कार्य 15 जून तक पूर्ण करने को कहा और ये भी कहा कि इस अवसर पर संस्कृति और परंपराओं के संरक्षण में युवाओं की भूमिका को भी महत्वपूर्ण उन्होंने बताया। उन्होंने कहा कि समाज के सर्वांगीण विकास के लिए कला का भी महत्वपूर्ण योगदान है, क्योंकि कला और संस्कृति के बिना समाज का निर्माण संभव नहीं है। इस दौरान कलेक्टर ने समाज के सदस्यों के साथ बैठकर भोजन भी किया। बस्तर की परंपरा के अनुसार सरगी के पत्तलों में बने दोनों में उन्होंने दाल भात और विभिन्न साग सब्जी का मिश्रण से तैयार मिक्स आमट और कोलियारी भाजी, मंडिया पेज, आम की चटनी परोसी गई कलेक्टर को। कलेक्टर ने बस्तरिया तरीके से बहुत ही कम तेल के उपयोग से तैयार स्वादिष्ट व्यंजनों को बताते हुए समाज के सदस्यों के प्रति आभार व्यक्त किया। अब हो चला है छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम फिर आपसे मुखातिब होंगे।
सफर जगतुगुड़ा से जगदलपुर का, नित नई करवट लेता शहर हमारा, चौक चौराहों से होता हुआ विकास की गाथाएँ गढ़ता बस्तर हमारा। कई रंगों से सराबोर, कितनी ही कहानियों को समेटे, कहीं विकास के सोपान तो कहीं सरकारी दावे और उनका सच। आतंक से दहलते जंगल, जमीन और जीवन, साहस और धैर्य से करवट लेती जिंदगी, राजनीति की चौसर के जाने अनजाने दांव, व्यवस्था की खूबी, कमी और खामी, खूबसूरत नजारे। अब होगी हर बात हमारे साथ, BASTAR KI BAAT.
देश की जानी मानी इंटरनेट प्रोवाइडर कंपनी रेलटेल अब अपने शहर जगदलपुर में उपलब्ध। केबल टीवी और ब्रॉडबैंड पाइए एक साथ, बेहतर सर्विस, शानदार गुणवत्ता, हमेशा एक जैसी स्पीड यानी 100 एमबीपीएस। लॉन्चिंग अवसर पर पाइए विशेष छूट, राज्य के शासकीय कर्मचारियों हेतु 10% की छूट, साथ ही रेलवे कर्मचारियों के लिए विशेष छूट का प्रावधान। इंटरनेट कनेक्शन हेतु तत्काल अपने केबल ऑपरेटर से संपर्क करें या कॉल करें nine four two five two six two three eight six पर या nine six one seven one eight five zero two zero पर।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है BASTAR KI BAAT में। आइए चलते हैं खबरों की ओर। छत्तीसगढ़ के बीजापुर में नक्सलियों के साथ मुठभेड़ के बाद 202 बटालियन की कमांडो फॉर रेजोल्यूट एक्शन बल के दो जवान घायल हो गए। सुरक्षा बलों को इनपुट मिला था कि माओवादी इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइस हमले की योजना बना रहे हैं। गंगालूर पुलिस स्टेशन से एक जिला रिजर्व गार्ड डीआरजी और कोबरा बटालियन के जवानों को तलाशी अभियान के लिए भेजा गया। ऑपरेशन के दौरान कोबरा बलों और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हुई, जिसमें दो जवान घायल हो गए। आईजी बस्तर के अनुसार मुठभेड़ के दौरान दो से तीन माओवादियों के घायल होने की भी आशंका है। आईजी ने कहा कि घायल जवानों को अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है और उनकी हालत स्थिर है। माओवादियों को कितना नुकसान हुआ है इसकी पुष्टि अभी नहीं हुई है। सुरक्षा बल इसकी तलाश में अभियान चला रहे हैं।
भारतीय जनता पार्टी ने चलो गौठान खोलबो पोल अभियान शुरू कर दिया है। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश महामंत्री केदार कश्यप और पूर्व विधायक संतोष बाफना ने आज भारतीय जनता पार्टी कार्यालय में कार्यकर्ताओं के साथ शहर के धर्मपुरा और बोधघाट क्षेत्र में दो गोठानों का निरीक्षण किया, जहां गौमाताओं का कहीं अता पता नहीं था। इसके स्थान पर कचरा संग्रहण केंद्र एसएलआरएन सेंटर और गोबर खरीदी केंद्र संचालित मिले, जबकि शासकीय कार्यों में दोनों स्थानों पर गोठान होना दर्शाया गया है। धर्मपुरा केंद्र में ताला जड़ा मिला, जहां अंदर जाने पर सिर्फ कचरे के ढेर नजर आए। बोधघाट क्षेत्र में दीवारों पर ही गाय के चित्र देखने को मिले, एक भी जिम्मेदार व्यक्ति नहीं मिला। प्रदेश महामंत्री केदार कश्यप ने कहा कि संभाग मुख्यालय जगदलपुर में कागजों में गोठान संचालित हो रहे हैं, जबकि निरीक्षण में वहां कचरा संग्रहण केंद्र पाया गया है। कांग्रेस की भूपेश सरकार आकंठ तक भ्रष्टाचार में डूबी हुई है। शासकीय कार्यों में दर्शाए गौठान तो है ही नहीं। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को इसका जवाब देना चाहिए। पूर्व विधायक संतोष बाफना ने कहा कि गौठान के नाम पर सिर्फ घोटाला है और शहरी क्षेत्र में दो गौठानों का संचालन बताया गया है, जो कि है ही नहीं। गौठान के नाम पर सामने आ रही घोटाला शराब घोटाले से भी बड़ा दिखाई दे रहा है। स्थिति अत्यंत दुर्भाग्यपूर्ण है। गोठान निरीक्षण के दौरान मुख्य रूप से आलोक अवस्थी, मनोहर दत्त तिवारी, आशुतोष पाल, अविनाश श्रीवास्तव, रिंकू पांडे, राज कसेरा, दिगंबर राव सहित भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता उपस्थित थे।
कुछ जो है भारतीय जनता पार्टी कर सकती है।
इसमें हमारे पूरे प्रदेश के नेता लगे हुए हैं, हमारे विधायक जी भी लगे हुए हैं, पूर्व विधायक जी लगे हुए हैं और हमारे जितने भी नेता हैं वो सब लगे हुए हैं, नेता प्रतिपक्ष लगे हुए हैं, हमारे सारे बड़े नेता जा रहे हैं और प्रत्येक हम लोग जा करके दस दस गोठानों पर हम जा करके अवलोकन करेंगे। हमारे भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता जाएगा, देखेगा, लेकिन वास्तविक स्थिति कुछ अलग है। मैंने कहा ना कि कांग्रेस ने कहा कि दस हजार गोठान बने हुए हैं, लेकिन कागजों में बने हुए हैं। वहां पर जा रहे हैं तो केवल घेर कर, जमीन घेर के रखा हुआ है और नाम के, के दिखाने की दृष्टि से उन्होंने कहा कि इतना पैसा खर्च हुआ है, लेकिन वास्तविक रूप से वहां पर जितना पैसा, जैसा भूपेश बघेल ने कहा ना, कांग्रेस सरकार ने कहा कि 19 से 25 लाख रुपए तक खर्च हुआ है। बताएं कितने लाख रुपए खर्च हुए हैं, इस बात को दिखाएं कि कितना पैसा खर्च हुआ है। पैसा खर्च हुआ है तो कांग्रेस के विधायकों को देने में खर्च हुआ है।
लोग हमारे सम्माननीय प्रदेश महामंत्री केदार कश्यप जी के नेतृत्व में यहाँ पर हम लोग जो जगदलपुर में दो गोठान इन्होंने दर्शित किया है, एक धर्मपुरा का और एक बोधघाट का, जहाँ अभी अपन लोग खड़े हैं, जो कि दीवारों पे गौठान बना है। गौ गौ माता दीवारों पे दिख रही है, एक्चुअल जमीन पे गौ माता नहीं दिख रही है। गोबर खरीदी केंद्र यहाँ सिर्फ दिख रहा है। और कहीं पर जो गौठान की जो कल्पना है, सरकार की फ्लैगशिप स्कीम है, मुख्य स्कीम रही है जब से भूपेश बघेल जी आए तब से नरवा, गुरवा, धुरवा, बाड़ी ये लगातार हर जगह इस बात को हाईलाइट करते रहे और देश की मीडिया के साथ, प्रदेश की मीडिया में सब जगह हाईलाइट करते हुए रहे। लेकिन एक्चुअल यदि भारतीय जनता पार्टी ने इस चीज़ को देखने के लिए सभी भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व को ये आदेश किया कि तीन दिन का ये प्रोग्राम बनाओ और चलबो गोठान खोलबो पोल, इसके तहत हम लोग आज गोठान का निरीक्षण करने आए। गोठान में ना गाय दिखी, ना यहाँ गोबर दिखा, ना वर्मी कंपोस्ट दिखा, कहीं ना दस हजार रुपये यहाँ समिति को आता हुआ दिखा, ना समिति के लोग दिखे, ना यहाँ पर क्या बोलते कोई खरीदी केंद्र के लोग जो हैं तराजू दिख रहा है, ना कोई लोग दिख रहे हैं। ये यदि कहें तो हम पूरा भ्रष्टाचार का एक अड्डा बना हुआ है पूरे प्रदेश में। जो खेल चल रहा है चारा घोटाले से बड़ा घोटाला हमारे प्रदेश में जो है गौठान के ऊपर, गौधन न्याय के ऊपर, गोबर खरीदी के ऊपर, मूत्र खरीदी के ऊपर लगातार जो सरकार कर रही है वो जनता के साथ ठगे ठगने का काम कर रही है। और कांग्रेस के जो नेता हैं सम्माननीय भूपेश बघेल जी मुख्यमंत्री के रूप में इस योजना को लाए हैं और इस योजना में भूपेश जी के साथ सभी विधायक, सभी सांसद शामिल हैं ऐसा लगता है। और उन्होंने अपने जो नेत्री है प्रियंका गांधी को लाया और दिखाया। एक आध गौठान का यदि इनमें साहस है तो प्रदेश में वो दिखाएं, गौठान की स्थिति दिखाएं, गौठान को दिखाएं, गौठान की जो योजना है उसको दिखाएं। मैं तो ये समझता हूँ कि आज मैं जगदलपुर के कल भी भेजा नगरनार के और भेजा पदर दो जगह गौठान पे गया था, वहाँ पर भी कहीं कोई काम नहीं हुआ है। एक भी गाय, एक, एक गौठान का नियम है कि तीन सौ गाय रहना चाहिए, वहाँ तीन गाय भी नहीं थी। यदि आप जाके देखेंगे तो हर जगह फर्जीवाड़ा है। तो इस फर्जीवाड़ा को उजागर करने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने अपना मिशन के रूप में इस काम को लिया है।
संतोष पांडे ने उलनार गौठान का निरीक्षण किया और वहाँ की गौठान में ये पाया कि वहाँ के गौठान रिजर्व फॉरेस्ट एरिया में बना दिया गया है, वहाँ एक भी गाय नहीं मिली। उन्होंने ग्रामीणों से जानकारी चाहिए तो ग्रामीणों ने बताया कि इस प्रकार की कोई चीज वहाँ पर है ही नहीं। भूपेश सरकार वोटरों की आड़ में गोठानों का एक बड़ा घोटाला खेल खेल रही है। करोड़ों रुपए गोठान के नाम पर खर्च करना बताया गया है, जबकि सच्चाई इसके विपरीत है। कांग्रेस सरकार के कारनामे अब जग जाहिर हो रहे हैं। जिला प्रभारी सेवक राम नेताम, विधानसभा प्रभारी निखिल राठौर, श्रीनिवास मिश्रा, राजेश पाणिग्राही, नरसिंह राव, श्रवण ठाकुर के साथ साथ भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता निरीक्षण के दौरान उपस्थित थे। पुलिस उप महानिरीक्षक और वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक श्री जितेंद्र सिंह मीणा के नेतृत्व में बस्तर पुलिस द्वारा एक तरफ आपराधिक और असामाजिक गतिविधियों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है, वहीं दूसरी तरफ आम जनता के मध्य पहुंचकर पुलिस विभाग से संबंधित समस्याओं का समाधान भी पुलिस कर रही है। आम जनता के मध्य बेहतर समन्वय स्थापित करके कम्युनिटी सामुदायिक पुलिसिंग को बढ़ावा दिया जा रहा है। इसी क्रम में पुलिस उप महानिरीक्षक और वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक जितेंद्र सिंह मीणा, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक श्रीमती निवेदिता पॉल के मार्गदर्शन में नगर पुलिस अधीक्षक जगदलपुर श्री विकास कुमार के पर्यवेक्षण में थाना प्रभारी कोतवाली श्री अमित कुमार शुक्ला के नेतृत्व में बस्तर पुलिस द्वारा आमचो बस्तर आमचो पुलिस के मूल मंत्र के साथ ग्राम संपर्क अभियान के अंतर्गत ग्राम कुदाल गाँव में जनदर्शन कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में ग्रामीणों को साइबर संबंधी अपराध और उनसे बचाव के उपाय, महिला बालिका अपराध, गुड टच और बैड टच, अभिव्यक्ति ऐप डायल 112, नशीले पदार्थों के दुष्प्रभाव और यातायात नियमों के संबंध के में जानकारी दी गई। ग्रामीणों को सीसीटीवी कैमरे की उपयोगिता के बारे में भी बताया गया। ग्रामीणों को उनके गाँव के पीठ प्रभारी और कर्मचारी से अवगत कराया गया। ग्रामीणों को उनके गाँव के बीट प्रभारी और कर्मचारियों से अवगत कराया गया और mobile number, police control room का mobile number nine four seven nine one nine four zero double nine दिया गया, जिस पर ग्रामवासी किसी भी प्रकार की स्थिति में संपर्क कर सकते हैं। ग्रामीणों से ग्राम के संबंध में चर्चा करके वर्तमान में चल रहे सामाजिक और धार्मिक परिस्थितियों में ग्रामवासियों को अवगत करा के शांति और कानून व्यवस्था बनाए रखने में सहयोग हेतु अपील भी किया गया। साथ ही वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक द्वारा ग्रामीणों की समस्या और शिकायत के बारे में जानकारी ली गई और संबंधित थाना प्रभारी को उचित वैधानिक कार्रवाई करने हेतु निर्देशित किया गया। कार्यक्रम के अंत में नीलिमा ठाकुर, पायल ठाकुर, कलेश्वरी कश्यप, हिमांशी ठाकुर, जानवी ठाकुर, युवराज कश्यप, तनुश्री ठाकुर को स्मृति चिन्ह देकर सम्मानित भी किया गया। कार्यक्रम के दौरान ग्राम पंचायत सरपंच श्री धर्म सिंह गोयल, कमल राम बघेल, ग्राम सभा अध्यक्ष पंचगण पटेल कोटवारी और पुजारी उपस्थित थे। नगर में विगत दिनों एकता की मिसाल देखने को मिली। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी धर्म के लोगों ने मिलकर एक जरूरतमंद गरीब की शादी करवाई। इस शादी में अहम योगदान आम आदमी पार्टी के जिला अध्यक्ष नरेंद्र भवानी का था। दुल्हन शारीरिक रूप से विकलांग होने के कारण जीवन की समस्या से जूझ रही थी और वहीं उनकी नानी के द्वारा ये सपना देखना कि काश मेरे जीते जी बिटिया की शादी हो जाती, बस यही सपना पूरा करने का संकल्प उठाया आम आदमी पार्टी के जिला अध्यक्ष नरेंद्र भवानी ने और उन्होंने बड़े धूमधाम के साथ शादी संपन्न करवाई। वहीं अनुसूचित जाति कांग्रेस प्रकोष्ठ के बस्तर जिला अध्यक्ष विक्रम लहरे और अनुसूचित जनजाति प्रकोष्ठ के मीडिया प्रभारी मनीष गढ़पाले ने कहा कि जरूरतमंद परिवार का घर बसने के लिए धार्मिक सद्भावना की एकता का परिचय देते हुए ये शादी करवाई गई है। आयोजक समूह को बहुत बहुत बधाई और ऐसे हर कार्य होते रहना चाहिए। जरूरतमंद की मदद हम सबको और समाज को आगे बढ़कर करनी चाहिए। यही असल में मानव धर्म है, इसका हम सब गवाह बने, ये हमारे लिए सौभाग्य की बात है। नरेंद्र भवानी ने आगे कहा कि शादी 21 मई को मेटगुड़ा में पंकज पंडित के दिशा निर्देशों में हुआ। सुबह से ही प्रोग्राम शुरू हो गया था। सुबह हल्दी, दोपहर को शुभ लग्न फेरा और उसके बाद भोजन की व्यवस्था रखी गई थी। आशीर्वाद समारोह में मोहल्लेवासी और वरिष्ठ जनों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया।
This program was brought to you by VD Pharmaceuticals. Journey towards health.
चलते चलते आइए एक नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर।
आज के मुख्य समाचार। दलपत सागर में फिर फैली जलकुंभी, इस बार हटाई जाएगी ई बॉल के माध्यम से। भारतीय जनता पार्टी ने किया गौठानों का निरीक्षण। जनजाति समुदायों के सदस्यों और समाज प्रमुखों के साथ कलेक्टर ने की चर्चा। और सामुदायिक पुलिसिंग को बढ़ावा देने के लिए बस्तर पुलिस ने कुदाल गाँव में लगाया जनदर्शन। कल फिर ताजा तरीन समाचारों के साथ हम आपके साथ होंगे। दीजिए इजाजत, नमस्कार।